दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी लोग इंडिया और चाइना के बीच में जो टिंशन चल रही है उसे तो वाकिफी होगे दूसरी तरफ कोरोना वायरा से जो कि इंडिया में फन फैला है बैटा है पता नहीं कम जाने वाला है इंडिया से यहांपर काफी सारे ऐसे लोग है जो की काफी ज़यदा डिप्रेजड हो जूक्य है यहाँपर लोग इंडियन आल्टरनेटिव अप को धुंड だ रहे है इंस्टें आप चाइनीज अब लोगं चाइनीज अप को भी उस करना ने चाह रहे中國 Chinese आप यूज करने से भी कत्रार है लेकिन यहां पर इंडियन आल्टरेटीव एब को चूज करना उतना भी आसान नहीं है क्योंकि यहां पर काफी कम इंडियन आल्टरेटीव एप माचुझाद है लेकिन मैं आपको बताता हूँ ऐसे ऐप के बारे में जो की आपको Chinese app से better user interface प्रोवाइड कर सकते है तो बने रहेगा इस वीडियो में You are watching my YouTube channel, TechExperience ये चली जानते है कुछ बढ़िया तो सबसे पहला app आता है ShareChat जो की same to same TikTok के जैसे एक video creation app है ये app user को communicate और interact करने की permission भी देता है यूजर के साथ में इसके अलावा ये app 10 से ज़्यादा language option को भी support करता है ShareChat ने already 100 million download पूरे किये Google Play Store पे और probability TikTok का सबसे अच्छा alternative बन सकता है डाउनलोड करनी के इच्छा है, description box चेक कीजिए दूसरे app का नाम है Jio browser Jio browser उन most popular Indian browser में से एक है जो कि आपको fast and secure internet surfing experience प्रवाइट करता है UC browser का सबसे अच्छा Indian alternative हो सकता है जिस तरीके से आपको UC browser में news और entertainment content मिल जाते है वैसे ही सारे content यहाँ पे भी आपको मिल जाएंगे Epic Wave browser भी UC browser का सबसे best alternative बन सकता है जिससे develop किया है Bangalore based company ने जिसका नाम है Hidden Reflex इस browser में built-in anti-virus protection भी मिल रहा है user के लिए इसी वज़े से इस app को prefer करना better हो तीसरे app का नाम है Adobe scanner Adobe scanner Indian alternative तो नहीं है लेकिन Chinese भी नहीं है one of the most trusted app में यह app सामिल है इस app को आप free में download कर सकते हो और अपने document को scan भी कर सकते हो similar to cam scanner जो की ज्यादातर लोगों की smartphone में अभी भी मौजूद है Adobe scanner में integrated OCR technology भी दी गई है जो की printed text और head writing को easily detect करते है आप लोगों में से कई लोग तो cam scanner को अभी भी यूज़ करते होंगे अपने smartphone में documentary scanner दर निकले लेकिन यह एक Chinese app है मैं आपको एक बाद बता दू Google Play Store ने भी इस app को एक बार ban किया था इस app में Trojan Horse module मिला था बाद में इसके developer ने उस malicious code को हटा दिया यह वही malicious code थे जो की ज्यादातर Chinese app में यूज़ किये जाते है और इसी की वज़े से आपका data unsafe होता है अगर आप selfie किचने के ज्यादा सौकीन हो और filters को यूज़ करते हो तो यहाँ पे Indian alternative भी मौज़ूद है Chinese app का यहाँ पे Indian selfie camera करके एक app है जो की Indian है यहाँ पे यह app decent perform करता है अगर दूसरे camera applications से इसकी comparison की जाए तो इस app में minor glitches मिलेंगे थोड़े बहुत लेकिन update आने के बाद में वो भी ठीक हो जाएगा यह app easy to use UI और बहुत सारे effect के साथ में आता है आप लोगों को एक बात जानके भी हरानी होगी WPS Office भी एक Chinese app है जिसे एक Chinese developer company ने बनाया है जिसका नाम है Kingsoft अब आप बोलोंगे WPS Office तो बड़ी मातरा में यूज़ किया जाता है Microsoft में और उसके अलावा Mac OS में, Linux में, Android और iOS platform पे तो इसका Indian alternative चूज़ करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है लेकिन उसके बाद भी एक टूल बच जाता है जो की एकदम legal app है Google Drive इसकी file study service user को word document, spread, sit, edit और create करने की permission देती है और उन्हें online store भी किया जा सकता है इसके अलावा Google Drive को आप अपने phone में भी यूज़ कर सकते हो Last app है Viva Video Viva Video का नाम तो आप लोगोंने काफी सुना होंगा और कई लोग की smartphone में या भी भी होंगा लेकिन यह एक Chinese app है इस app में लोग ज़्यातर अपनी वीडियो को edit करते लेकिन इस app में कुछ privacy issue है और unnecessary permissions मांगी जाती है जो कि एक video dating app में नहीं मांगी जानी चाहिए ज़रूरी नहीं है इसका अगर Indian alternative चाहिए आप को तो photo video maker को आप try कर सकते हो वीडियो बनाने और edit करने के लिए इसमें आपको free copyright music के साथ में filters भी मिल जाएंगे तो दोस्तो यह थे कुछ ऐसे apps जो कि Indian alternative चाहिना एप्स के आप चाहिना एप्स यूज नहीं करने चाहते तो आप Indian alternatives को अपना सकते है अगर वीडियो पसंद आएप वीडियो को लाइक कर दी शेर कर दी अपने दूस्तों के बीच में चैनल सस्क्राइब नहीं कि तो सस्क्राइब करके रख दीजे क्योंकि इस तरीके के daily take वीडियो सा आपको इस चैनल पर देखने को मिलने वाली है फिलाल मिलेंगे अपने अगरे टेक वीडियो में तब तक के लिए बाई